राजधानी Jaipur में एक युवक की ओर से सरकारी मापदंडों के तहत अपात्र होते हुए भी अनुकंपा आश्रित नौकरी पाने का मामला सामने आया है। याचिकाकर्ता संजय शर्मा ने बताया कि मामला 1984 का है, जब गुरुदीप सिंह ने मां के निधन के बाद हनुमानगढ़ शहर में अनुकंपा के आधार पर सरकारी सेवा में नियुक्ति के लिए आवेदन किया, जबकि उनके पिता और भाई पहले से सरकारी नौकरी में हैं। इस मामले में संजय शर्मा ने 26 जुलाई 2021 को एक रीट हाईकोर्ट में दायर की थी, जिस पर हाईकोर्ट ने स्वायत्त शासन विभाग को 84 दिन की अवधि में मामले का निस्तारण करने के निर्देश दिए। इसके बाद 13 जनवरी 2022 को यूडीएच ने गुरदीप सिंह को अनुकंपा आश्रित नौकरी में अपात्र मानते हुए कोर्ट में अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। ऐसे में अब याचिकाकर्ता ने सेवानिवृत्ति से पहले गुरदीप सिंह पर कार्रवाई की मांग की है।
प्रकरण ये है कि 84 के अंदर इसके फादर OS थे उस समय, चंद सिंह जी सन ऑफ खैर सिंह जी, और गुरदीप सिंह ने माँ के ऊपर आश्रित बताते हुए अवैध दस्तावेज तैयार करके माँ की नौकरी पद के वो मृतक आश्रित नौकरी प्राप्त की है। नौकरी के अंदर हमने कोर्ट में इसके डॉक्यूमेंट्स मंगाए, स्वायत्त शासन विभाग मुख्यालय Jaipur ने इसको अपात्र मान लिया है, अपात्र माना हुआ है और अपात्र है, और विभाग इसको APO करके Jaipur रख रखी है, APO है।
सामने भी। अभी कार्रवाई नहीं हो रही।
अभी कोई कार्रवाई नहीं हो रही है और बड़े अधिकारी और बड़े नेता का इसके सिर के ऊपर हाथ है। अधिकारियों के पास जाते हैं, हमारी सुनते नहीं है और इसकी हर बात मान रहे हैं और इसके करोड़ों रुपए के पेमेंट कर रहे हैं, तनख्वाह दे रहे हैं, सैलरी दे रहे हैं हर चीज़ की, और बढ़िया जगह है, मनचाही जगह पोस्टिंग कर रहे हैं इसकी।